हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर एक संख्या पद्यति, और इसमें आज आपको पढ़नी है एक्सरसाइज 1.6। एक्सरसाइज 1.6 में हमें पढ़ना है घातांक के नियम। बिल्कुल आसान आसान प्रश्न है और बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण है। गणना करने के लिए ये नियम बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है। बच्चों कौन कौन से वो नियम हैं जो घातांक के नियम कहलाते हैं, देखो ध्यान दें, पहला नियम समझते हैं बच्चों। पहला नियम होता है कि अगर ऐसा हो कि x या कहें m, m की पावर m, a की पावर, तो बच्चों पहला नियम है, देखो अगर ऐसा लिखा हो a की पावर m इंटू बी की पावर, b की पावर ना कहें बल्कि a की पावर n, देखो ध्यान दें इस प्रकार से अगर कोई हमारा गुणा है कि अगर आधार समान है और a पर पावर यहां m है इंटू a की पावर n है, यदि ऐसा है तो इसको हम इनका गुणनफल इस प्रकार लिखते हैं, a की पावर m प्लस n लिखते हैं, इसको याद रखना है, ठीक है। अगर आधार समान होता है तो गुणा में ये घातें जोड़ दी जाती हैं, आधार समान हो तब होता है ऐसा, बच्चों याद रखना है आपको। आधार समान होता है तो गुणा में घातें क्या होती हैं, जोड़ दी जाती हैं। पहला नियम आपका ये हो गया। और इसी प्रकार अगर आधार समान हो तो भाग में घातें घटा दी जाती हैं, इसको भी आपको याद रखना है। ए की पावर m भाग ए की पावर n, मतलब इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ए की पावर m और बटे में ए की पावर n, अगर ऐसा लिखा है या ऐसा लिखा है, बात तो एक ही है। तो क्या करते हैं हम भाग में घातों को क्या करते हैं, घटा देते हैं। आधार समान होता है तो भाग देने में क्या करते हैं, घातों को घटा देते हैं। ए की पावर m भाग ए की पावर n का हल आपको लिखना है a की पावर m माइनस एन, ठीक है। इस पावर में से इस पावर को घटाना है। तीसरा नियम समझते हैं, देखो ध्यान दें, तीसरा नियम क्या है बच्चों, अगर ऐसा लिखा है कि a की पावर, a की पावर m हो और ध्यान दें b की पावर भी m हो, तो इसको क्या कर सक-, कह सकते हैं, तो इसको हम कह सकते हैं a इंटू बी की होल पावर m कह सकते हैं। ध्यान से समझो, अगर ऐसा लिखा है कि दोनों पर समान घातें हैं तो a इंटू बी की होल पावर m इसको लिख सकते हैं। यहां पर इसका और देखो चौथा नियम समझो, अगर ऐसा हो कि a की पावर m और इसकी होल पावर n हो बच्चों, तब क्या करते हैं, तब, तब इसको हम ऐसा लिखते हैं a की पावर m इंटू एन लिखते हैं। यहां पर इस घात का इस घात में गुणा कर दिया जाता है, ठीक है। a की पावर m की होल पावर n होता है तब इसको हम लिख सकते हैं a की पावर m इंटू एन लिख सकते हैं, ठीक है, ये लिख सकते हैं। और इसके बाद बच्चों कुछ और एक बात समझो, पांचवा पॉइंट समझो, अगर ऐसा लिखा है कि ए की पावर यहां मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए माइनस एम है, ए की पावर माइनस एम, तो बच्चों अगर माइनस है तो इसको अगर प्लस पावर बनाना है तो इसको एक बटे ए की पावर एम लिखा जा सकता है, या फिर ऐसा लिखा है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये लिखा है तो इसको ये, मतलब माइनस में पावर है तो नीचे अगर हर में ले आओगे तो ये माइनस की पावर प्लस की पावर हो जाती है, ठीक है। और यदि यहां पर माइनस है ऐसा लिखा है, ध्यान से समझो, यदि ऐसा लिखा है कि एक बटे ए की पावर माइनस एम, तब हम इसको ए की पावर एम लिख सकते हैं। देखो अगर ये माइनस में नीचे घात माइनस में है, ऊपर ले जाओगे तो ये प्लस की घात हो जाएगी, ठीक है, एक ही बात है। तो बच्चों ये सब कुछ है घातांक के नियम। यहां पर एक बात और याद रखनी है कि अगर किसी भी राशि पर जीरो पावर होती है तो उसका मान एक होता है। मेरे ख्याल से ये बात आप पहले से भी जानते हो, ये भी घातांक के नियम से भी ही संबंधित है कि ए की पावर जीरो है तो उसका मान हमेशा याद रखिए एक होता है। किसी भी राशि पर शून्य पावर हो तो उसका मान एक याद रखना है। तो ये बच्चों घातांक के नियम है, इनकी मदद से हम यहाँ पर एक्सरसाइज 1.6 को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। बिल्कुल एकदम आसान आसान से सारे प्रश्न हैं, बहुत ज्यादा लेंदी प्रश्न नहीं होते हैं, छोटे छोटे प्रश्न होते हैं, लेकिन अगर आपको ये प्रश्न आने लगे तो मेरे ख्याल से गणना करने में इनकी बहुत बड़ी उपयोगिता है। गणना करने में आप इसकी मदद से गणना बहुत आसान से कर सकते हो, ठीक है। 1.6 एक्सरसाइज के देखो प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है 1.6 एक्सरसाइज का, ठीक है बच्चों। इसको रब कर लें, नोट कर लिया हो तो रब करें, अगर नोट नहीं किया है तो कर लें भाई, जरूरी करना है, नोट जरूर करना है, हर जो बात हमने लिखी है उनको नोट करते जाओ, ठीक है। अब देखो आगे पहला प्रश्न क्या है, देखो ये आपका पहले प्रश्न का जो पहला भाग है उसमें ये लिखा है कि ज्ञात करिए चौसठ की पावर एक बटे दो का मान ज्ञात करिए, चौसठ की पावर एक बटे दो का मान ज्ञात करिए। देखो कितने आसान आसान प्रश्न हैं, चौसठ की पावर एक बटे दो का मान ज्ञात करिए। तो बच्चों यहाँ पर चौसठ जो लिखा है ना, चौसठ, इसको हम लिख सकते हैं आठ गुणे आठ और इसकी होल पावर है एक बटे दो। ध्यान से समझना है पूरी बात। आठ गुणे आठ, देखो आठ का आठ में गुणा चौसठ होता है, तो क्या हम इसको यहां ऐसा लिख सकते हैं आठ का स्क्वायर, भाई आठ गुणे आठ का मतलब आठ का स्क्वायर, और इसका होल पावर कितना है एक बटे दो है। अब हमने आपको एक नियम बताया भाई कि अगर, अगर ऐसा होता है कि ए की पावर m और इसकी होल पावर n होती है तो इसका इसमें गुणा कर दिया जाता है, इस घात का इस घात में गुणा। ए की पावर कितनी होती है m इंटू एन, तो बस वही यहाँ, यहाँ पर देखो हमें प्रॉपर्टी यूज करनी है, दो में गुणा एक बटे दो का हो जाएगा, दो से दो आप कैंसिल कर सकते हो, तो यहां पर आठ की पावर एक मतलब आठ इसका आंसर आएगा, ठीक है। क्लियर बात है बच्चों। इस तरीके से ये इसका पहला भाग कंप्लीट होता है।
दूसरे पार्ट में इसमें लिखा है 125 की होल पावर एक बटे तीन लिखा है। 125 की होल पावर एक बटे तीन को हल करके बता दो कितना होगा। जैसा कि हमने बताया बिल्कुल छोटे छोटे प्रश्न हैं, बस ध्यान से समझना है। यहां से 125 की होल पावर एक बटे तीन को कैसे करोगे, यहां पर बच्चों पांच गुणा पांच गुणा पांच, ध्यान से समझो, पांच पंचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है कि नहीं, और इसकी होल पावर एक बटे तीन लिखा है, जैसा लिखा है वैसा ही लिखा रहने दें। दोनों प्रश्न एक ही पैटर्न के हैं, ध्यान से समझो। तो पांच गुणे पांच गुणे पांच मतलब पांच तीन बार गुणा करा गया है, तो इसलिए इसको हम पांच की का क्यूब लिख सकते हैं। पांच का क्यूब और होल पावर एक बटे तीन है। तो देखो अब फिर यही रूल अपनाओ कि घात के ऊपर घात है, तो इसमें हम क्या करते हैं, घात में घात का गुणा कर देते हैं। तीन में गुणा एक बटे तीन का करोगे, देखो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, तो पांच की पावर एक मतलब आंसर क्या आएगा, पांच आएगा। ठीक है, क्लियर बात हो गई। तो इस तरीके से ये देखो दो प्रश्न आपने कंप्लीट कर लिए। यहां पर देखो ध्यान दें, अब ये प्रश्न नंबर एक आपका कंप्लीट होता है। यहां पर दो प्रश्न थे ना, एक और दो। अब दूसरे प्रश्न की बारी आती है। देखो दूसरे प्रश्न में क्या पूछा है, देखो कहा है ज्ञात करिए, यहां नौ, नौ की पावर लिखा है एक बटे दो। देखो ये भी बिल्कुल सिमिलर है, बिल्कुल एकदम सिमिलर है। नौ की पावर तीन बटे दो है। देखो ध्यान दें, लिखा है नौ की पावर तीन बटे दो का मान बताओ। तो बच्चों नौ को हम लिख सकते हैं तीन गुणे तीन और इसकी होल पावर है तीन बटे दो। अब यहां से देखिए इसको हम लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर, तीन गुणे तीन का मतलब तीन का स्क्वायर, और होल पावर है आपकी तीन बटे दो। अब यही गुण देखो फिर इसमें यूज करना है, यही प्रॉपर्टी यूज करनी है। तीन का स्क्वायर, ये घात में इस घात का गुणा करना है, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, अब क्या बचेगा, तीन का क्यूब बचेगा। भाई तीन का क्यूब का मतलब तीन गुणे तीन गुणे तीन होता है, और तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो बच्चों इसका आंसर देखो सत्ताईस आएगा। कितना आएगा, सत्ताईस। क्लियर बात है, कोई डाउट वाला काम नहीं है, बिल्कुल एकदम आसान आसान से सारे प्रश्न हैं। ठीक है, तो ये आपने दूसरे प्रश्न का पहला भाग देख लिया। दूसरे पारी समाज चार भाग हैं, दूसरा भाग देखो इसका। ठीक है, इसको हम रब कर लेते हैं। इसका दूसरा जो पार्ट है वो देखो क्या लिखा है इसमें। दूसरा प्रश्न का दूसरा पार्ट देखो, इसमें लिखा हुआ है बत्तीस की पावर, बत्तीस की होल घात है दो बटे में पांच। इसको देखो कैसे सरलतम रूप करोगे इसका, इसका मान कैसे ज्ञात करोगे। यहां देखो बत्तीस लिखा है, इसको हम लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। ध्यान से समझो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। तो बत्तीस को हमने यहाँ पर दो गुणे दो गुणे दो पांच बार लिख लिया और होल पावर दो बटे पांच इसको ज्यों का त्यों रखना है।
कितनी बात ठीक है बच्चों। अब बताओ एक दो तीन चार पांच बार है, इसलिए इसको हम दो की पावर पांच लिख सकते हैं, उसकी होल पावर दो बटे पांच। देखो सारे प्रश्न जैसा हमने बताया कि एक ही प्रॉपर्टी पे अभी चल रहे हैं, कुछ भी नया नहीं कर रहे हैं। इस घात में इस घात का गुणा हो जाएगा तो दो की पावर पांच और इसमें यहाँ पर दो बटे पांच का गुणा हो जाएगा तो यहाँ से देखो पांच से पांच कैंसिल हो जाएगा। दो की पावर दो का मतलब आप जानते हो दो गुणे दो होता है और दो गुणे दो का मतलब आंसर चार आएगा। ठीक, क्लियर हो गया। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार देखो हम आपको यहाँ तीसरा पार्ट भी करके दिखा दें। तीसरे पार्ट में कहा गया है सोलह की पावर तीन बटे चार, सोलह की पावर तीन बटे चार का मान बताओ। तो बच्चों बिल्कुल मेरे ख्याल से यहाँ बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है, शायद आप खुद बता सकते हो। और यदि यहाँ पर किसी प्रकार की कोई समस्या है तो बताओ भाई, कर सकते हो। सोलह का मतलब दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, करने में कुछ है ही नहीं। और इसकी होल पावर देखो तीन बटे चार है, इसको आप ज्यों का त्यों रखें। अब यहां से आप देख सकते हो कि यहां पर एक दो तीन चार कितनी बार है, दो की पावर चार और इसकी होल पावर तीन बटे चार। यहां पर इस घात में घात का गुणा हो जाएगा तो दो की पावर चार में गुणा तीन बटे चार का हो जाएगा, चार से चार कैंसिल हो जाएगा तो दो की पावर तीन बचा है। और दो की पावर तीन का मतलब दो गुणे दो गुणे दो, मतलब दो दूनी चार दूनी आठ, इसको हम क्या लिखेंगे, आठ लिखेंगे। ठीक है, बड़े आसान आसान से सारे प्रश्न है एकदम। ठीक है, इसके बाद देखो इसका चौथा पार्ट क्या है। चौथे पार्ट में लिखा हुआ है 125 की होल पावर माइनस एक बटे तीन का मान बताओ। क्या चौथे पार्ट में लिखा है? चौथे पार्ट में लिखा है 125 की होल पावर है माइनस में लिखा हुआ है एक बटे तीन, माइनस एक बटे तीन। देखो बच्चों कैसे करोगे, हमने आपको ये भी नियम बताया कि अगर माइनस की घात है तो उसको अगर नीचे ले आओगे तो प्लस की घात हो जाएगी। ठीक है, क्या हो जाएगी, प्लस की, या फिर बाद में ले आते हैं कोई बात नहीं। यहां ऐसा कर लेते हैं, 125 लिखा है, इसको हम पांच गुणे पांच गुणे पांच, देखो पांच पंचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और इसकी होल पावर जो है माइनस एक बटे तीन, जो अभी लिखी रहने दो, कोई बात नहीं है। तो पांच गुणे पांच गुणे पांच का मतलब पांच का क्यूब होगा, पांच की पावर तीन होगा, और इसकी होल पावर आपको लिखना है माइनस वन बाई थ्री। ठीक है, अब यहां से देखो पांच की पावर तीन है, इसमें गुणा करना है माइनस एक बटे तीन से तीन से तीन कट जाएगा तो पांच की पावर कितना होगा, माइनस एक होगा। और पांच की पावर माइनस एक का मतलब आप कह सकते हो एक बटे में पांच की पावर प्लस एक, नीचे ले आओगे तब प्लस पावर होगी। तो एक यहां लिखना कोई जरूरी नहीं है, पावर एक ना लिखें कोई बात नहीं, एक बटे पांच इसका आंसर आएगा। ठीक है, इसका आंसर कितना आएगा, एक बटे पांच लिखना है। तो इस तरीके से बच्चों ये आपका दूसरा प्रश्न कंप्लीट होता है। ठीक है, उम्मीद है किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, एकदम एक एक प्रश्न आपको कंप्लीट होना चाहिए। यहां देखो क्वेश्चन नंबर तीस, तीन में आ जाओ। तीसरा प्रश्न देखो क्या कहता है भाई, देखिए तीसरे प्रश्न की बात बताओ, यहां पर कहता है कि सरल करिए, इसको भी सरल करना है। देखो पहला इसका भाग क्या है, पहले भाग में लिखा है दो की पावर दो बटे तीन, दो की पावर दो बटे तीन और इनटू में दो की पावर एक बटे पांच का मान बताइए। इतना प्रश्न है, ठीक है। अब समझो बात ध्यान से, अब समझना ध्यान से। यहां पर देखो आधार तो दोनों के समान है बच्चों, यहां देख रहा है यहां दो है, यहां भी दो है, तो अब यहां पर जो घातें हैं इनको जोड़ना है। पहला नियम है गुणा में घातें जुड़ती हैं यदि आधार समान है तो। तो यहां पर बच्चों आधार समान है, बस इन घातों को जोड़ना है। दो की घात देखो दो बटे तीन और इसमें जोड़ना है एक बटे पांच। ध्यान से समझो तो पूरी बात एकदम क्लियर हो, हो गई होगी कि भाई आधार तो समान है, बस घातों को जोड़ देना है एक बटे तीन और प्लस एक बटे पांच, दोनों घातों को आपस में जोड़ना है। तो दो की पावर, ध्यान से समझो, इसको हल करो भाई, दो तीन और पांच का एलसीएम तो पांच आएगा, पांच या पंद्रह आएगा, ठीक है। तो यहां पर पांच दूनी दस और प्लस तीन एकम तीन, हमें आंसर में मिल जाएगा दो की पावर तेरह बटे में पंद्रह। देखो इसका हम हल कर नहीं सकते तो बस यही आंसर लिखना है, दो की पावर तेरह बटे पंद्रह इसका आंसर आएगा, ठीक है बच्चों। चलो इसके बाद देखो इसका दूसरा जो पार्ट है उसको भी समझते हैं। दूसरा पार्ट है उसमें लिखा है एक बटे एक बटे में तीन का क्यूब और इसकी होल पावर जो है वो है सात। अब बताओ इसको कैसे करोगे, ध्यान से समझो इसको कैसे करोगे। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से देखो एक पर तो चाहे जितनी पावर है एक ही लिखना है आपको। नीचे देखो ध्यान दें तीन की पावर यहां लिखा है तीन और इस पर भी होल पावर सात है, क्योंकि ऊपर भी देखो सात पावर है नीचे भी सात पावर है। एक की पावर सात का मान तो एक ही होता है, लेकिन नीचे आपको यहां पर देखो एक बटे तीन की पावर तीन और ये सात का गुणा हो जाएगा। घात के ऊपर जब घात लगी होती है तो आपस में गुणा करते हैं, है ना। तो सात या इक्कीस, ये आपका देखो एक बटे में तीन की पावर इक्कीस, ये आंसर आएगा। अब तीन गुणे तीन गुणे तीन कितनी बार लिखना है, इक्कीस बार लिखना है, बहुत बड़ी संख्या बनेगी। गुणा ना करें तो अभी कोई समस्या नहीं बच्चों, इतना ही आंसर लिख दें बिल्कुल ठीक माना जाएगा। एक बटे तीन की पावर इक्कीस, ठीक है। यहां पर तीन गुणे तीन गुणे तीन कितनी बार है, इक्कीस बार है, उन सबका गुणा करोगे बड़ा अमाउंट बनेगा। तो यहां पर हमें गुणा करके नहीं दिखाना है, बस इतना ही लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखो तीसरा पार्ट क्या है, तीसरा पार्ट क्या है, इसमें लिखा है ग्यारह की पावर एक बटे दो ग्यारह की पावर एक बटे दो डिवाइडेड बाय ग्यारह की पावर एक बटे चार, ग्यारह की पावर एक बटे चार। बच्चों बताया हमने भाग में घातें घटती हैं, यदि आधार समान होता है तो भाग में घातें घटती हैं। तो यहां आप देख सकते हो ग्यारह इसका भी आधार है और ग्यारह इसका भी आधार है, इसका मतलब आधार तो समान है, तो बस घातों को घटाना है। यहां लिख देते हैं बराबर में ग्यारह की पावर एक बटे दो में से हमें एक बटे चार घात यहां पर घटा के आंसर लिखना है। ग्यारह की पावर एक बटे दो में से एक बटे चार घटाओ, देखो चार तो एलसीएम आएगा और ये दो माइनस एक, तो इस तरीके से इसका आंसर आएगा ग्यारह की पावर एक बटे में चार। ध्यान से समझो पूरी बात, देखो दो में से एक घटेगा एक, एक बटे चार, तो ग्यारह की पावर एक बटे चार इसका आंसर आएगा। ठीक है, कोई डाउट नहीं। ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन। और इसके बाद देखो यहां पर क्वेश्चन नंबर जो आपका चौथा पार्ट है इसको भी समझो। चौथे पार्ट में लिखा है सात की पावर एक बटे दो और इंटू में ये लिखा है आठ की पावर एक बटे दो, आठ पावर एक बटे दो। ठीक है, अगर जैसे हमने बताया कि अगर अगर ये आपकी घात समान होती है तो हम क्या करते हैं, तो दोनों पर इकट्ठी घात लिख सकते हैं। कैसे, देखो ऐसे सात और गुणा आठ, इस पर दोनों पर एक बटे दो पावर है तो गुणा करके हम दोनों पर इकट्ठा एक बटे दो पावर लिख दें। तो यहाँ इनका दोनों का गुणा करोगे सात अट्ठे छप्पन और छप्पन की पावर हमें लिखना है एक बटे दो, बस यही इसका आंसर है। आगे हम इसको कुछ भी हल ना करें, कोई जरूरत नहीं। ठीक है, तो बच्चों ये आपके तीसरे प्रश्न का चार भाग थे। उम्मीद है कि ये भी चारों समझ में आ गए होंगे। छोटी सी एक्सरसाइज थी और यहाँ पर बस इतने ही प्रश्न थे इस एक्सरसाइज 1.6 में। उम्मीद है कि सारे प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे। यहाँ पर किसी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे जरूर पूछें।